वेल्कम वेगुश्टूएंट्स आए यूट्यूब चेनल आज हम लोंग डिवीज़न मेथड से स्कॉयरूट फाइंड़ आउट करने वाले हैं स्टूएंट्स सबसे पहले मैं आपको इन्फोर्म और आपको मैं कुछ चीजे पहले से बतायता हूं कि square root हमने दो method से सिखे हैं बहुत सारे students तीन method भी उसकर सकते हैं जहाँ पर डारेक्ट एफटर्स लिख सकते हैं लेकिन especially दो method चलती वह होती है prime factorization and long division method अब जो हम method करने वाले हैं उसको हम long division method बोलते हैं हमारे पास एक number आप अल्रेटी गेवन है 9604 का आपको क्या find out करना स्कॉर रूट और method का ना में आपका long division method so students first long division method मतलब हो हमें division करना है लेकिन हैं पर square root के कुछ rules आपको follow करना है सबसे बेला आपको first step क्या करना है first step में आपको 9604 को कहां लिखना है dividend के form में लिखना है अब आपको students यह वाला patron आपको यहांपर follow करना है division का आपको जीसा sign मनाना है जो directly आप इसको division form में बोलेंगे यहां पर क्या लिखन after 9604 आपको लिखना है जीrint को 9604 को लिखना है जिसको हम डीविध ही दिवीध ही है in और हमें 9604 की लिखना ही यहां लास्ट से लास्ट साओ क्या व क्या बनाना है ही कर अबसक्राम कहा लौंगा चू टू के पर बनाना है कर आप पर्फेक्ट डिजीट थी इसलिए हमारे टूटू के पेर बंगा लेकिन अगर फाइव डिजीट से होती थी हम पर आगे एक जो नंबर रिमेनिंग बसता उसका पेर नहीं बन पाता इसलिए थोड़ा सा क्या हो जाती है प्रोब्लम क्रियेट हो जाती है इसलिए आपको क्या क स्क्वार्ण भी से कि यहां पर स्कुल मेरे पेर से चलते हैं नंबर कौन सा नम्पर लें चांज अब एक बार नंबर को यहां पर भी लिखना है अब 9 का स्कूर कितना होता है 81 होता है कि आप यह समझे लो कि 9 करें टू 9 में करेंगे कितना है इसको माइनस करेंगे 96-81 आपको हो जागा 15 अब पेर पूरा के पूरा नीचा आएगा पर डिविजन का जो रूल होए आपको फोलो करना है अब इस्टुएंट्स यह तो हो गई हमारी अंदर वाली बात आप देखें फ्रेंट में क्या होगा तो जो नंबर आपने यहां पर इक बार लिए है वो नंबर आपको जो खाली जगा यहां पर प्लस करते हो चलना है तो 9-9 कितना हो जागा यहां पर हमारा 18 हो जाएगा यहां पर नीचे प्लस करते होग हो गया हमारी फरस्ट इस्टेप यहां पर होती है complete अब second step हमारे पास 18 already हमारे साथ रहेगा जो कि आपको division में क्या करेगा along इसके साथ आपको लेके चलना है और answer हमें क्या लेके आना है 1504 लेके आना है students जब भी आपको square root find out करना रहा है इसका मतलब कोई number आपको given है वो perfect square number है इसलिए हम डारेक्ट हैं यहाँ पर mathematically एक rule apply करेंगे जो कि multiplication का होता है आपका 1504 डारेक्ट लिया जाएगा करना क्या है में सब्से पहले आप देख लिए हमारे पास persa खत्म हो चुके यहाँ पर देखने चलना है यहाँ पर पर पैर क्याहे 96 और यहाँ पर हमाँ पास यूज होने वाले इसका मतलब आगए हमारे पासgrass प्लिक्लाइऑ ही नहीं है ये वापश विया पर यहां पर लेंगे आपको को यहां पर फस्ट पर पता है जैसे यह जो नब्री जो हुसके साथ जूड़ जाएगे जैसे में लेता हूं ठीव न उत्वह इन ये साथ बन जाएगा हे लांस टरम था बता है कि कौन से frontier करने करने पर लास्ट से में 2 आता है सेम नम्बर होना चाहिए वह 2 into 2 4 होता है एक होता है 8 into 8 जिसमें उनिक प्लेइप पर क्याना वाली और पता है कि अंसर के आने वाला है 15-0 पूर आने वाला लास्ट में डिजिट पता कि 4 आएगा तो इन दोनों 2 या 8 इन दोनों ब्रहें सब्सक्राइब कुछ नंबर लेना है मैं जैसे यहां पर लेता हूं तो यह 182 हो जाएगा तो तो मुझे यहां पर भी लेना है मैं 182 को 2 times multiply करूँगा तो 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 आने वाला नहीं है इसलिए हम क्या लेंगे 18 लेंगे आपको 18 यहां पर भी लेना है और वही नंबर मैंने बोला था है यहां पर प्लस करते हुए चलना है जो नंबर आप नहीं है लिए चलिए बनगे 181 88 का multiply at 8 में करेंगे तो चेक करते हैं कितना आ रहा है कि हमारा 150 1504 बन रहा है नहीं बन रहा है एक यहां पर भी लेना लेकिन यह 18 पहले से था तो यह 188 बन गया इसका मतब पूरे नंबर 188 का multiply 8 में करना है अंसर आएगा 1504 इसमें से माइनस करेंगे रिमेंडर बचेगा आपको 0 अब 188 हो गया तो आपको पता है जो नंबर यहां पर लिए उसका प्लस यहां पर नीचे वली जो खली प्लेस से इसमें करना है यह तो आपको बन जाएगा 196 अब स्ट्वेंट्स आपको हमेशा पता ह कि हमारा जो आंसडर आता है हम इसको वाले को क्या बोलते है कोसें जो कि हमारा क्या हो गया अंसर हो गया है इसका मीनिंग है ग्वाइन जीडरो 9604 का स्कुरूरूट हमारा क्या निकला 98प डारेक्ट इसका स्कुरूरूट का क्या है स्कुरूरूट अगर हम प्राइम नमबर्स का अगर निकालते हैं स्कुरूरूट तो बहुत लोंग हो जाएगा इसलिए लोंग डिविजन मेथट आपके लिए बहु वो depend करता आपके pair के उपर कितने बन रहे हैं अंसर तीन pair बन थे अंसर आपको फॉलो करना है यह वन स्टेप युट सेकेंड सेकेंड स्टेप में आपका सब्सुरू आ गया तो जितने पैर बनेंगे उतने इजिट का आपको अंसर आएगा उतनी स्टेप्स में आपका क्यों हो जाएगा डिविजन हो जाएगा